ओम शान्ति अगर मन परेसान और दुखी हो जाता है जीवन में उदासी है कुछ करने का जीने का आनंद समाप्त हो रहा है जीवन परेसानियों के समंदर में घिरा हुआ अनुभव हो रहा है मन में भै है सेहन करना मुश्किल लग रहा है तो समझ लीजिए आपका मन निर्बल हो रहा है सक्तियां समय पर काम नहीं कर रही है इन सभी समस्याओं से बाहर निकलने के लिए खुद को परिस्थितियों और बातों से पावरफुल बनाने के लिए ये एक अभ्यास आपके लिए सबसे बड़ी मेडिशन है क्योंकि समस्याओं बड़ी नहीं होती बड़ी होती है मन की स्थिती मन कमजोर है तो छोटी बात भी छोटी परिस्थिती भी मन का चैन छीन लेती है और मनुस्य परसानियों और दुखों के समंदर में घिर जाता है अगर मन सक्ती साली है तो हर समस्या हर बात खेल लगती है दुख की फिलिंग्स नजदीक भी नहीं आती है इसके लिए इस प्रकार से बार-बार अभ्यास करें चलते फिरते कुछ भी करम करते खुद को बार-बार या हर घंटे में एक बार ये सम्रिती दें ये अभ्यास करें तो मन सर परिसानी और दुखों से उपर उठ जाएगा मन बलवान हो जाएगा हर परिस्थिती उसे छोटी लगेगी तो इस अभ्यास को इस तरह से करें पूरे विश्वास और नसे के साथ ये संकल्ब करें सर्व शक्तिवान भगवान मेरे साथ है उसको सर्व शक्तियों और हजार भुजाओं के साथ पग पग पर अपने साथ बार बार अनुभव करें मन को स्टॉप करके थोड़ी देर के लिए ये अनुभव करें सर्व शक्तिवान भगवान जो मेरा बाप है मेरा अलौकिक पिता है अपनी सर्व शक्तियों के साथ हर पल मेरे साथ चल रहा है उसकी सारी सत्यां मेरे साथ कार्य कर रही है चतर चाया के रूप में मेरे साथ है उसको हर पल अपने साथ निहारें और देखें भगवान ने मेरे सिर पर अपनी सर्व शक्तियों की हजार भुजाएं फैला दी और कहा बच्चे जब मैं तुम्हारे साथ हूँ तो तुम क्यूं चिन्ता करते हूँ तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड सकता है क्यूंकि तुम मेरी चतर चाया में हो मैं और मेरी सर्व शक्तियां सदा ही सुरक्सा कवच बनकर तुम्हारे साथ हैं हर बात और परिस्थिती को मुझे सौप कर बस तुम सदा मुझे अपने साथ अनुभव कर तो मैं तुम्हें घने संक्टों से भी बड़ी से बड़ी परिस्थितियों से भी उल्जनों से भी बाहर निकाल दूँगा मैं तुम्हारा जिम्मे बाहर बन जाओंगा Aum Shanti